हेलो दोस्तों वेलकम डूमाय यूटूब चैनल आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कार स्टीरियो का वाइरिंग किस तरह से किया जाता है आप हमारे एक हाथ में के सोनी का कार ओडियो है देख रहे हैं यहां पर तो मैं आज इसकी वाइरिंग के बारे मैं आपको बतलाने वाला हूं इसकी वाइरिंग कैसे की जाती है लेट रैट कैसे जोड़ा जाता है कौनसी कलर का लेट होता है कौनसी कलर का राइट होता है पावर सप्लाई कैसे जोड़ा जाता है इसकी मीमोरी कैसे काम करती है मैं वह भी बतलाने वाला हूं तो प् वीडियो में सुरू करता हूं थो सबसे पहले मैं से जैक को यहां से निकाल लेता हूं यह देख रहे हैं दोस्तो यह हमारे हाथ में जैक है और इस जैक में कौन-कौन राइड इसमें दिया हॹा है वह मैं आपको बतलने वाला हुआ हुआ तो यह देख लीजिए ये हमारा 3 वramble आफिन वयर है अग्यक्र हुने स्पीकर का वायर है करका वायर में कौन रैट है कौन उत्रैंट है ये hen वाप पूरा पतला हुआ सबसे पहले मैं पावर सप्लाई और यह जो हमारा red वायर है जो car का जो चावी वाला लान होता है जिससे हमना चावी आन-ओफ करते हैं वो उसमें जाता है और यह जो black वला है यह ground है तो आप यह car में अगर install कर रहे हैं तो आपको यह बैटरी में देना पड़ेगा और यह आपको चावी लैन में देना पड़ अगर चाबी को आफ कर रहे हैं तहिए मुजिक सिस्टम भी आफ हो जाएगा आप इसका चाबी में जोडने का एक और रिजन है यह आपका जो मीमोरी होता है मुजिक शिस्टम का यह पूरा काम करता है जैसे कि आप समझ लिए कि इसमें कोई भी सेटिंग करके रखे हुए बास ट्रेबल आप कमबेसी जो भी किये हुए है वह रिसेट नहीं होता है अगर यह चावी लैन में जुटा हुआ रहता है और अगर आप इस तरह से वाइरिंग कर दीजेगा इस तरह से जैसे आप इस तरह से एक साथ जोड़ करके आप प अगर आप अगर ग्राउंड हो गया और माल लीजिए आप अगर घर में वाइरिंग कर रहे हैं इस कार ओडियो को स्टॉल कर रहे हैं तो घर में आपको एक साथ यह दोनों वाइर को रेड और यल्लो को एक साथ जोड़ना होगा ठीक है और यह प्लस में चला जाएगा जो बैटरी का जो पलस उला होता है पॉइंट यह पलस में जाएगा और यह आपका मैनेस में जाएगा आपका कार ओडियो आउन आज है ठीक है आप पावर सप्लै समझ गये कि उसके बाद यह देख लिए यह आपका जो यह बलु कलर का वायर है यह इसम्लिफियर इसमें स्टॉल कर रहे हैं तब यह काम आए, देखिए इसमें इसको रिमॉट वायर बोलते हैं इसमें रिमॉट लिखा इसलिए इसको cover किया हुआ है ठीक है उसके बाद आप आज यह स्पीकर में तो ये हमारा चर स्पीकर का चैनल है यह शांप को सदिदो एक से दैनल है यह शांप स्विकर का है एक कि दो तीन चार ठीक है अब इसमें कौन सा राइट है कौन सा में आ बना दिता हूँ आप अच्छी तरह से समझ लिफळिगे इसको ठीक है यह जो देख रेयर स्पीकर का राइट सैट का वायर है ठीक है और यह जो आप देख रहे हैं ग्रीन कलर का वायर यह हमारा रेयर स्पीकर का लेट सैट का वायर है ठीक है यह समझ गए उसके बाद यह जो देख रहे हैं यह ग्रे कलर का वायर है यह हमारा फरंट स्पीकर का आपका राइट स PiG cat crochet का वायर है ठीक है समझ घेंस audience और यह सारे वायर में जो कुछ वायर है इसमें आपका Mega Black mont과 जो लाइनिंग दिया हुआ हुआ है कि यह कि ये यह देखिए इसमें भी है ये जो Drink क्ल्र का लाइनि फीड्यम मैनियम माइनिस वाला वायर है ठीक है और पूरे पिलेन है वो पलस वाला। स्फीकर का जो जो दो पॉइंट होता है मैनस पलस तो यह जो बलेक वाला वायर है यह आपका मैनस में जाएगा और यह पूरा पलेन वाला यह पुलस में जाएगा ठीक है आ अच्छी तरस से समझें उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर